हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला है यूट्यूब की सेटिंग के बारे में। जब भी आप अपना चैनल क्रिएट करते हो तो चैनल क्रिएट करने के बाद अपने चैनल की जो सेटिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। कस्टमाइज़ नहीं बताने वाला हूँ, कस्टमाइज़ की वीडियो अलग आएगी क्योंकि अपने चैनल को कस्टमाइज़ करते हैं उसकी वीडियो अलग आएगी। बट उससे पहले ही जब भी आप अपने चैनल को क्रिएट करते हो तो क्रिएट करने के बाद जब भी आपको अपना चैनल क्रोम ब्राउज़र में खोल लेना है, क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आपको अपने चैनल की सेटिंग करनी है, जो कि सेटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, जो कि काफ़ी लोगों को पता नहीं होता। और जब भी वो अपनी वीडियो अपलोड करते हैं उनको ये चीज़ें ही नहीं पता होती कि उन्होंने किस कैटेगरी में अपनी वीडियो अपलोड की है। वो भी सब कुछ मैं आज आपको बताने वाला हूँ, जिससे कि आपके सब्सक्राइबर भी आएंगे, व्यूज़ भी आएंगे और आपको इससे बेनिफिट होने वाला है। काफ़ी लोग गलती कर देते हैं, अपने चैनल क्रिएट करते हैं और सीधी वीडियो अपलोड करना शुरू कर देते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि यूट्यूब में सेटिंग्स भी होती है, उनको भी हमें एक्टिवेट करना होता है, जिससे कि हमें काफ़ी बेनिफिट मिलता है, जिससे हमें व्यूज़ और सब्सक्राइबर ज़्यादा गेन होते हैं। तो इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि आपको अपने यूट्यूब की जो चैनल की जो सेटिंग होती है वो कैसे करनी है, तो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपने YouTube चैनल की जो सेटिंग होती है वो कैसे करनी है। आपको इसके लिए क्रोम ब्राउज़र में जाना होता है, इसके लिए आप लैपटॉप से भी यूज़ कर सकते हो, कंप्यूटर से भी, आप जिस मर्जी से कर सकते हो। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा मैं फ़ोन से कैसे करते हैं इन सेटिंग को, और जो जो सेटिंग इंपॉर्टेंट होगी उसके बारे में भी आपको वीडियो में बता दूंगा। तो मैं आपको फ़ोन की स्क्रीन पर लेके जा रहा हूँ, जिससे मैं आपको बेटर तरीके से समझाऊंगा कि कौन सी जो सेटिंग होती है ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और कौन सी कौन सी सेटिंग है आपको कर लेनी चाहिए, जिससे कि आपका जो चैनल है काफ़ी अच्छा ग्रो कर जाता है और आपको व्यूज़ और सब्सक्राइबर ज़्यादा मिल जाते हैं उसकी वजह से। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पे।
तो आपको करना ये है कि आपको अपना चैनल क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है, वाई टी स्टूडियो अपना क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है। अगर आपको नहीं पता कि कैसे इसको ओपन करते हैं, इसके रिलेटेड मैंने पहले वीडियो बनाई, आई बटन में आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका मैंने लिंक दिया हुआ है, जो कि मेरी पूरी प्लेलिस्ट है जिसकी वीडियो आप देख रहे हो, उसका मैंने लिंक सारा का सारा दिया हुआ है। बट आपको वही वीडियो देखनी है तो उसके लिए आगे लिखा होगा, उस लिंक पर आप क्लिक करना और आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप इसको ओपन कर सकते हो। काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है और काफ़ी लोगों को समझ नहीं आता, क्योंकि वो सीधे ही एप्लीकेशन में चले जाते हैं, उनको काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो मैंने उनको बताया कि कैसे दो स्टेप बताए हैं कि कैसे कैसे करनी है, तो वहाँ यहाँ पे पहुँच जाओगे। जैसे यहाँ पे पहुँच जाते हो, आपने चैनल ओपन कर लिया, अगर आपके पास ओपन है तो यहाँ पे आना है। अब मैं आपको बता दूँ सेटिंग के बारे में, मैं आपको सेटिंग के बारे में पूरी डिटेल्स के साथ बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या सेटिंग्स होती हैं और कौन सी इंपॉर्टेंट सेटिंग होती हैं, जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आ जाता है जर्नल। आप जब भी ओपन करते हो सेटिंग तो जर्नल आ जाता है और जर्नल में आ जाता है करेंसी। यहाँ पे आपकी करेंसी यूएसडी मतलब यूएसए डॉलर में शो होती है। अगर आप इसको इंडियन करेंसी में करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करो और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर देखने को मिलेगा, आप सेलेक्ट करना है यहाँ पे I N R, यहाँ पे I N R दिख रहा है, इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपकी जो करेंसी है वो चेंज हो जाएगी और डॉलर से हट के वो रुपीज़ में हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी चीज़ के बारे में, जो है चैनल की। जो चैनल की मेन सेटिंग होती है वो ये होती है, इसके रिलेटेड मैंने पहले भी आपको बताया है, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी उसमें मैंने आप इसके बारे में आपको बता दिया था कि काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है जब उनका चैनल सर्च में नहीं आता, तो यहाँ से ही उनका जो चैनल है सर्च में आता है। तो उन्होंने अपने चैनल पर कुछ वीडियो डाली होती, तीन चार वीडियो डाली होती, तब जाके उनका जो चैनल सबसे टॉप में शो होता है। अगर उनको उनको पता होगा। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, आप जाके देख सकते हो अगर आपका चैनल सर्च में सबसे टॉप में नहीं आ रहा है। यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे आपकी कंट्री सेलेक्ट नहीं होगी। सबसे पहले आपको कंट्री सेलेक्ट करनी नहीं है, आप इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, जहाँ से भी आप मेरी बांग्लादेश जहाँ से भी वीडियो देख रहे हो, तो यहाँ पे आपको आप जिस भी कंट्री में रहते हो यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करनी है। जब भी अपने चैनल क्रिएट किया इसके बाद आपको कीवर्ड लिखने हैं। कीवर्ड आपको वही लिखने हैं जो भी आप वीडियो में अपने प्रोवाइड करवाते हो अपने चैनल, जो भी आपका चैनल का नेम है वैसे आपको चैनल का नेम रख लेना है जैसे मैंने रखा है। चैनल का नेम कैसे रखना है ये ये सब कुछ मैंने कैसे रखा है इसके रिलेटेड मैंने वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अपने चैनल को ऐसे कैसे कर सकते हो और चैनल को सबसे टॉप में कैसे लेकर आ सकते हो। उसका लिंक मैंने आपको आई बटन में दे दूँगा और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हो। इसमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके बाद आपको एडवांस setting आ जाती है। एडवांस setting में क्या आता है, ऑडियंस। सबसे पहले आ जाती है ऑडियंस। आपकी यहाँ पे सबसे पहले आती है ऑडियंस। अब आपको बताना है यूट्यूब वालों को कि आपकी जो ऑडियंस है कौन सी ऑडियंस है। आपकी बच्चे वीडियो जो है किड्स देखते हैं या किड्स से ऊपर जो होते हैं, यंग लोग जो होते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आप येस करोगे तो आपकी जो वीडियो है, आपकी जो वीडियो है उसमें कुछ क्राइटेरियाज आ जाएंगे, काफ़ी आपकी अर्निंग काफ़ी लो होती है और काफ़ी आपको दिक्कत आती है। कभी भी आपको यहाँ पे कोपा का गलत यूज़ नहीं करना है। अगर आप अपनी वीडियो पे येस कर दोगे तो आप गलत यूज़ कर रहे हो क्या, क्योंकि आप अगर वीडियो बनाते हो तो आप बड़े लोगों के लिए बनाते हो तो आपको कभी भी येस नहीं क्लिक सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है नो, हमेशा सेलेक्ट करना है यहाँ पे नो। आपका यहाँ पे कोई भी सेलेक्ट नहीं होगा तो नो हमेशा सेलेक्ट कर लेना है, जिससे कि आपको दोबारा से नहीं पूछे। और यहाँ पे अगर आप लास्ट वाला चूज़ करते हो तो आपको रिव्यू करेगा हर वीडियो में, बट आपको करना क्या है, यहाँ पे ऑडियंस चूज़ करनी है, वो नो पे ही रहने देनी है। आपकी जो वीडियो है वो किड्स के लिए नहीं है। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है यहाँ पे नो वाले पे। इसके बाद आपको आ गया नीचे सब्सक्राइबर काउंट्स। यहाँ पे सब्सक्राइबर काउंट जो है यहाँ पे आपका टिक होगा। जब आप अपना चैनल क्रिएट करते हो तो उसको अनटिक कर दो। अनटिक करने से होगा कि आपकी अगर आप वीडियो अच्छी तरीके से बनाते हो, सब कुछ आपका सही है, तो आपकी वीडियो में अच्छे खासे व्यूज़ आए। तो कई बार ऐसा होता है कि आपके चैनल पर सब्सक्राइबर कम है तो काफ़ी लोग इस वीडियो को नहीं देखते हैं। लोग सोचते हैं कि सब्सक्राइबर कम है तो वीडियो अच्छी नहीं बनेगी, बट आपकी वीडियो काफ़ी अच्छी होती है तो लोगों को लोग इसलिए नहीं, लोग इसलिए भी नहीं देखते क्योंकि आपके सब्सक्राइबर कम है। और अगर आपने सब्सक्राइबर यहाँ से हाइड किए होंगे तो आपके जो व्यूअर जो वीडियो देख रहे हैं वो आपकी वीडियो देख लेंगे और आपसे फ़ायदा हो जाएगा और सब्सक्राइब भी करके भी चले जाते हैं। तो यहाँ पे आपको अनटिक कर देना है और यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आपका काम करना ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे आपके जो फीचर इनेबल करने के लिए आपको ऑप्शन आता है तो यहाँ पे आपका पहला तो इनेबल होता है, बट आपका जो दूसरा होता है ये जो होता है जो फीचर इनेबल होता है फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन। ये फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन क्या होता है, जब भी आप अपने चैनल पे कोई भी थंबनेल डालने जाते हो, कुछ भी करने जाते हो तो नहीं डाल पाते हो, इसी के लिए इसी वजह से नहीं डाल पाते। तो यहाँ पे आना है और आने के बाद यहाँ पे इनेबल लिखा आ रहा है, बट यहाँ पे आपका इनेबल नहीं होगा। यहाँ पे आपको वेरीफाई का ऑप्शन आएगा, इस, इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको कोई भी नंबर डाल देना, अपना एक नंबर डाल दो जो भी आपके पास है। बट अगर आपने एक नंबर को पहले यूट्यूब को किसी को वेरीफाई करने के लिए कर दिया तो उस नंबर को कभी यूज़ मत करना, दूसरे नंबर को यूज़ करना। एक नंबर एक ही यूट्यूब को वेरीफाई करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे उस पर डालना है, डालने के बाद आपको कोड आएगा, जैसे कोड आता है वो डालना है, डालने के बाद कंटिन्यू करो और कंटिन्यू करने के बाद जब भी वहाँ पे लिखा आएगा कि वेरीफाई हो चुका है और आपको जो नंबर है वेरीफाई हो चुका है और आपका जो चैनल वेरीफाई हो गया है, तो यहाँ पे इसके बाद आप बैक करके देखना और रिफ्रेश करना तो इनेबल हो जाएगा। यहाँ पे आपका काम हो जाता है। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत है। इसके बाद आ गया आपका अपलोड डिफ़ॉल्ट। और मैंने आपको जो ये दो setting बताई चैनल वाली, ये बेसिक इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, एडवांस जो वाली मैंने बताई ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये जो नंबर वाली वाली ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको कर ही लेनी है। इसके बाद आपका आ गया अपलोड डिफ़ॉल्ट। अभी अपलोड डिफ़ॉल्ट क्या होता है? अपलोड डिफ़ॉल्ट ये होता है कि जब भी आप अपनी वीडियो जब भी आप अपनी वीडियो को डालते हो तो डालने के बाद जब भी आप इसको अपलोड डिफ़ॉल्ट को यहाँ पे सेव करोगे, डिस्क्रिप्शन वगैरह आपने लिखा होगा तो ऑटोमेटिक ही वो सेट हो जाएगा, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे टाइटल आता है, टाइटल तो हमेशा आपका अलग ही होगा आपकी वीडियो का, बट जो डिस्क्रिप्शन होता है उसमें आपने सेम ही चीज़ें डाली होती हैं, जैसे सोशल मीडिया का आपने वहाँ पे लिंक दिए होंगे, वहाँ पे सब्सक्राइब को बोला होगा, ऐसा कुछ लिखा होगा, तो सब कुछ आपका वहीं आप यहाँ पे पेस्ट कर दो, उसको सब कुछ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दो। जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे तो वो ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। इसके बाद आ गया विजिबिलिटी, बट ये ऊपर वाला मैं आपको बता देता हूँ, ये ऊपर वाला तभी आता है जब कि आप अपनी वीडियो को क्रोम ब्राउज़र से अपलोड करते हो, यहाँ से आके वाई टी स्टूडियो से अपलोड करते हो, ना कि एप्लीकेशन से। अगर आपने एप्लीकेशन से किया तो आपको सब कुछ खुद ही डालना पड़ेगा। इसके बाद आ गया विजिबिलिटी। विजिबिलिटी क्या होती है, जब भी आप आपकी वीडियो अपलोड कर रहे हो, अपलोड करने के बाद आप अगर इसको पब्लिक करते हो तो पब्लिक करने के बाद ये सबको शो हो जाती है जो कि आपके सब्सक्राइबर होंगे। बट मैं अनलिस्टेड रखता हूँ क्योंकि इसके बाद मैं शेड्यूल भी कर सकता हूँ, और अनलिस्टेड से क्या फ़ायदा होता है, जब भी आप अपनी वीडियो को अनलिस्टेड रखते हो तो जिस पर्सन को आप इसका लिंक दोगे तो वही पर्सन आपकी वीडियो देख पाएगा और कोई पर्सन आपकी वीडियो नहीं देख पाएगा। इसके बाद आ गया आपका टैग। टैग हमेशा अलग होते हैं हर वीडियो के, बट आपको हमेशा यहाँ पे एक टैग हमेशा लगाना है। टैग के अपने चैनल का नेम का टैग हमेशा लगा रखना है, जिससे कि आपकी वीडियो आपके चैनल के नीचे शो होती है और आपके फ़ायदा होता है और, और किसी का चैनल शो नहीं होता आपके चैनल के नीचे, ये आपका फ़ायदा हो जाता है। एडवांस setting में आपको कुछ भी नहीं चेंज करने की ज़रूरत होती है। यहाँ पे स्टैंडर्ड लाइसेंस, यहाँ पे इसको ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, आपको स्टैंडर्ड लाइसेंस पे ही रह, यूट्यूब लाइसेंस पे ही रहने देना है। इन दोनों के बारे में अगर आपको जानना होगा, बट इसके बारे में आपको मैं बताऊँगा ही कि ये दोनों के बेनिफिट क्या होते हैं, इसमें रखने से क्या होता है और नीचे वाले में रखने से क्या होता है, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस रखने से क्या होता है और क्रिएटिव कॉमर्स में क्या हो क्या डिफरेंस है, इस इसके बारे में भी आपको आगे मैं जाके बताऊंगा। इसके बाद आ गया आपका कैटेगरी। कैटेगरी हमेशा जब भी आप अपना चैनल क्रिएट करते हो नन पे होती है। आप जिस भी रिलेटेड वीडियो बनाते हो, फूड के रिलेटेड, ट्रैवल रिलेटेड, उसी रिलेटेड आपको रख लेनी है। टेक्नोलॉजी के रिलेटेड बनाते हो तो ये वाली रख लेनी है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे लैंग्वेज आ गया, अब लैंग्वेज में आपको ध्यान देना है कि अगर जिस भी रिलेटेड मतलब आप जिस भी लैंग्वेज में अपनी वीडियो बनाते हो वो लैंग्वेज यहाँ पे आपको डालनी है वीडियो की। हिंदी में बनाते हो तो हिंदी डालिए। यहाँ पे कैप्शन, कैप्शन क्या होते हैं, जब भी आप वीडियो देख रहे हो तो वीडियो के नीचे जो कैप्शन लिखे आते हैं, कभी इंग्लिश में लिखे आते हैं, कभी को, कोई और लैंग्वेज में, अगर आप वो देते हो तो यहाँ पे आपको वो लैंग्वेज चूज़ कर ली है, नन है तो मैं नन ही रखता हूँ क्योंकि मैं कोई भी कैप्शन नहीं देता। इसके बाद आपका जो टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन की लैंग्वेज होती है, किस लैंग्वेज में डालते हो, हिंदी में, इंग्लिश में, किसमें डालते हो, तो मैं इंग्लिश में ही ज़्यादा डालता हूँ तो मैंने इंग्लिश लिखा है और इंडिया चूज़ करके रखा हुआ है उसके आगे। और यहाँ पे आ गया कमेंट्स। अब यहाँ पे कमेंट्स का ऑप्शन होता है, यहाँ पे आप कमेंट, आप अपनी जो वीडियो का कमेंट का होल्ड करना चाहते हो, कुछ रिव्यू में लेके चल, मतलब कि पहला जो ऑप्शन है वो अलाउ है, कोई कोई भी पर्सन आपको कमेंट कर सकता है आपकी वीडियो पे। दूसरा ऑप्शन है कि जब भी कोई पर्सन कमेंट करेगा तो आप उसका रिव्यू करोगे उसके बाद ही जाएगा, मतलब आप रिव्यू करोगे उसी के बाद सब कुछ होगा। और hold all comment for review, मतलब कि यहाँ पे जो ये वाला ऑप्शन है इसमें कोई कोई आपके जो कोई कोई ही कमेंट जो होल्ड होते हैं जो गलत होते हैं, दूस ये ये वाला जो होता है इसमें ऑल कमेंट जो होल्ड हो जाते हैं रिव्यू में चले जाते हैं जब तक आप उनको रिव्यू नहीं करते हो। और डिसेबल कमेंट, डिसेबल कमेंट करने से क्या होता है आपकी वीडियो पे कमेंट ही नहीं शो होंगे जिस भी पर्सन ने किए होंगे। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको ऐसे रहने देना और आपको यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे आपका आ गया मोनेटाइजेशन, अगला आ गया मोनेटाइजेशन। मोनेटाइजेशन क्या है कि जब भी आपका चैनल मोनेटाइज होता है तो यहाँ पे वीडियोस पे जो भी ऐड लगाना चाहते हो, जिस भी टाइप की ऐड लगाना चाहते हो वो यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। अगर आपकी अनचेक है, कोई भी टिक नहीं है तो आपको सभी टिक कर देनी है और सेव पे आप क्लिक कर सकते हो। इसके बाद आ गया यहाँ पे परमिशन। परमिशन में कुछ भी नहीं होता, आपके चैनल का जीमेल शो होती है और ओपनर शो होता है। आप इसको इनवाइट भी कर सकते हो, किसी को भी दे सकते हो। अगर आप इसको किसी को मॉडरेटर बनाना चाहते हो कि एक्सेस देना चाहते हो तो उसके हिसाब से होता है। इसकी ज़रूरत आपको है नहीं जानने की, तो इसको ऐसे रहना है। इसके बाद आ गया कम्युनिटी। अब कम्युनिटी किसके लिए यूज़ होती है अब मैं आपको बताता हूँ, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है, इसके बारे में आपको बताता हूँ। बट ये लाइव स्ट्रीम के लिए होती है, सिर्फ सिर्फ लाइव स्ट्रीम। जैसे लाइव स्ट्रीम करता है कोई पर्सन तो उसी के लिए ये, जैसे मान लो मैं लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ तो उसी के लिए यूज़ होती है ज़्यादातर, उसी की ये सेटिंग है। अभी मॉडरेटर क्या होता है, मॉडरेटर वो होता है जब भी आप लाइव स्ट्रीम कर रहे होते हो तो देखा होगा कि काफ़ी सारे लोगों के नेम के आगे ब्लू टिक बना, ब्लू कलर में लिखा आता है उनका नेम, जो चैनल वो कमेंट कर रहे होते हैं और वो संभालते हैं। जब भी कोई मॉडरेटर बना दिया जाता है तो उसको थोड़ा सा एक्सेस मिल जाता है और किसी भी पर्सन को ब्लॉक कर सकता है, किसी भी पर्सन को जो अब गलत बात बोल रहा है तो वो मॉडरेटर ब्लॉक कर सकता है और वहाँ पे शांति लेके आ सकता है। इसके लिए बनाया जाता है काफ़ी लोगों को, क्योंकि जो क्रिएटर होता है वो इतना ध्यान नहीं दे पाता, इसलिए बनाया जाता है। इसके बाद अप्रूवर, यहाँ पे मॉडरेटर जो भी बनाओगे, इसके बाद अप्रूवर आप इसको अप्रूव करोगे तो यहाँ पे उसका पेस्ट कर देना है, कॉपी पेस्ट लिंक जो चैनल का पे कर देना है। इसके बाद यहाँ पे बन जाते हैं। हाइड, ये हाइड क्यों है इतने सारे मैं आपको बताता हूँ। हाइड इसलिए क्योंकि आपको पता है कि आपके यूट्यूब वीडियो के नीचे ऐसे लोग कमेंट करते हैं जिनके बारे में आप जानते नहीं होंगे और आपको उनकी लैंग्वेज भी समझ नहीं आएगी, तो मैंने हाइड करके रखे दोबारा वो कमेंट ना कर पाए। और ब्लॉक, अगर आप किसी भी वर्ड को ब्लॉक करना चाहते हो, कोई भी पर्सन आपकी वीडियो पे ऐसे वर्ड ना बोल पाए, तो यहाँ पे आप उनको ऐड कर सकते हो। और ऐड करने के बाद कुछ भी नहीं करना आपको, सेव पे आपको क्लिक करना, आपका काम हो जाएगा। और यहाँ पे आपकी वही चीज़ आगे जो कि मैंने आपको बताया ऊपर कमेंट के बारे में, सेम वही है। रिव्यू में चला जाएगा, यहाँ पे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सेव ही रहने देना है और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो यही जो सेटिंग्स होती है वो मेन होती है, जो कि आपको यूट्यूब में जब आप अपना चैनल क्रिएट करते हो तो हमेशा ऐसा कर लेनी चाहिए। जब भी आप अपना चैनल क्रिएट करते हो उसके बनाने के बाद ये सारी की सारी सेटिंग आपको कर लेनी चाहिए।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा काम पसंद आया और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड को शेयर कर दो जिन्होंने यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है अभी और जिनको पता ही नहीं है यूट्यूब चैनल के बारे में कि कैसे सेटिंग करते हैं, क्या चीज़ है। मैंने आपको सब कुछ चीज़ बताई है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कि यूट्यूब चैनल को सेटअप कैसे करते हैं और कस्टमाइज कैसे करते हैं अपने चैनल को, वो भी वीडियो आने वाली है, इससे नेक्स्ट वीडियो वही होगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके कमेंट जब भी आप करते हो तो मैं आपके कई बार ऐसा होता है रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, वहाँ पे लाइक और हार्ट दे देता हूँ क्योंकि मुझे इतना काम होता है कि मैं आपके जो रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि मैं आपका रिप्लाई देता हूँ बट अगर किस किस पर्सन का आप मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ तो मुझ करना क्या है कि मुझे डीएम करना है इंस्टाग्राम पे। जैसे आप डीएम करोगे, डायरेक्ट मुझे मैसेज करोगे इंस्टाग्राम पे, तो वहाँ पे आपकी हेल्प भी कर दूंगा और जो भी आपको प्रॉब्लम आएगी उसका सोल्यूशन भी आपको बता दूंगा, अगर उसका सोल्यूशन मुझे पता होगा और उसका सोल्यूशन होगा तो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।